तो अब मेरे पास है iPhone और Apple का battery pack और इसे मैं जब जोडता हूँ तो मेरा phone चार्ज होता है 7.5 watt की speed से लेकिन अब मेरे पास आ जाता है एक fast charging cable और अब मेरे पास हैं दो lightning port तो मैं इसे किसमें लगा हूँ? पहले इसे लगाते हैं iPhone में मजाग करने Android थोड़ी है अब ये phone चार्ज हो रहा है इस fast charging cable से और साथ ही साथ में ये battery bank थी चार्ज हो रहा है wirelessly phone के जरीए जब मैं इस cable खो battery pack से connect करता हूँ तो अब ये battery pack act करेगा as a fast wireless charger यानि की मेरा phone चार्ज होगा 15 watt की speed से अगली बार जब आप सोची की कौन सा gadget gift किया चाहे so this is not a bad option और वो बंदा जब पूछे तुझे इसके बारे में कैसे पता लगा so बिल्कुल मत बताना की वार technician channel में देखता हूँ